इसी तरह जहें अल्ला ने फर्माय है, सुरह बकरा सुर्थ नमबर दो, आयत नमबर ब्रेलीत तरीके से उनको फिर तुम रख लो तो दो बार तो रोकने को कहा तिसरी बार उनको छोड़ना है दो बार रोकेंगे तिसरी बार बोल दिया था फिर तीन हो जाएगा उचला लेकिन अब इसके अंदर भी क्या है कि दो गुरूपों के अंदर अलग-अलग इसके अंदर मसला है दोनों का एक्तिलाफ है इस आयत से खास एक्तिलाफ है सब को तो एक ग्रूप तो यह कहता है कि नहीं यह दो अलग-अलग मौके के लिए कहा गया और एक ग्रूप कहता है कि नहीं दो बार बोला एक साथ बोला उसने थलाफ हो गया और इसके अंदर यह है के अभी तरक इसका फेसला ही नहीं हुआ दोनों इसके अंदर लगे हुए अपने अपने अदलाले उसमें देने के लिए वो दोनों बड़े बड़े ग्रूप इसके अंदर लगे हुए इस आयत पर एक तिलाप है तो अब ये मिसाल के तोर पर हमारी यहां पर एक मेमान आया अब ये मरातान ये एक होता है एक बार में दो होता है दो बार में दो होता है हमारी यहां पर मिसाल के तोर पर कोई मेमान आया हमने उसके सामने एक गिलास और एक जग रखा पानी का और उसने जो है उसके अंदर से दो गिलास पानी भर के पी लिया उसके बाद हो चला गया है हम क्या कहेंगे दो गिलास पानी किया कि दो बार पानी पिया हम क्या कहेंगे कि दो गिलास पानी पिया कि एक बार में पी लिया तो यूं तो नहीं कहेंगे कि दो बार पानी पिया उसने, एक बार पानी उसने पिया तो ये है कि आप एक और मिसाल है कि दक्टर ने दवाई दी और डक्टर ने खाitu कि दिन में दो बार खाना है और वो मरीज ले गया और उसने क्या करा कि दिन में दो बार हो उसने दोनों खुरा के एक साथ खा ली तब इसको कहेंगे कि दिन में दो बार खाई ने यह डबल डोस खा लिया अब वो डबल डोस नुकसान करेगा फायदा करेगा वो तो डक्टर देखेगा लेकिन यह है कि हम यह कहेंगे कि नहीं दो बार नहीं खाई इसने दिन के अंदर इसने एक बार इक खाई डबल डोस खा लिया अब यहाँ पर मसला यह है कि मरतान यह दो अलग अलग बार में बोलने के लिए आता है यह एक बार के लिए नहीं होता है जिससे दो मिसाले हम आम जबान में भी यही बोलते हैं यह तो नहीं कहींगे कि आदमी एक बेठक के ओपर एक साथ दो गिलास पानी पिया हम कहेंगे दो गिलास पानी पिया हम कहेंगे दो गिलास पानी पिया हम कहेंगे दो गिलास प 4. फिर्मार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्व पेपर अब शेकर पांचों कि बाद में किया और लाख लगा दिया खाँ चैसे हुए जगड़ा होता रहा और एक दिन जगड़ा नहीं हुआ बीच में उसके बाद एक दिन छोड़के फिर वापस शुरू हो गया पाच्वे दिन नहीं हुआ चटे दिन से फिर हुआ और फिर पास दिन ओर चलता रहा तो अब पेपर में क्या आएगा कि नहीं चार दिन एक पेपर में यही आएगा खबर क्या बनेगी दस दिन तक जगड़ा चलता रहा वापर फसाद चलता रहा यह आएगा वो बीच का गेप थोड़ी आएगा उसके अंदर बोले कंटीनिस रहा वो एक दिन से क्या उसमें होता है तो यह है कि यहाँ जो कुराने में बनेगा कि दो बार हुँने फसाद तो दो बार फसाद होा उनके अंदर एक बार नहीं हुआ कब हुआ कि एक बार तो दाऊथ आएगा nut एगा वनी इज्याल के और उसके ज्जाद हुआ इसी तरह एक और जो है फरमाया सूरे तोबा सूर नम्बर नो आयत नम्बर 126 में फरमाया कि क्या तुम देखते नहीं कि साल में एक मरतबा या दो मरतबा हम आजमाई से आती रहती है दोनों चीज़ इसमें कहिए कि एक मरतबा या दो मरतबा आजमाई से आती रहती है यहाँ पर यहाँ पर भी 2 लार के लिए मरतान को इस्तेमाल किया गया यह निकि 2 साल में 2 बर उन पर उन्पे शाजित पहाती है तो एक साथ के लिए ही नहीं है अलग अलग वक्तों के लिए इसके अंदर गया है अब यह के अब जिसे एक आदमी को बुखार आ गया अब बुखार आया बुखार में रहा था दो तीन दिन और उसके बाद में क्या हुआ कि थोड़ा बुट ठीक हुआ और फिर उसको जो है टाइफाइड हो गया एक आद दिन कुछ ठीक हुआ पिर टाइफाइड हो गया और न्यूंद कहेंगे कि नहीं दोबार भी मर बुकर रहा ह hell थोड़ा थीक हो रहा तो फिर आगया तो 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 बार हो आगा एक बार हुआ तो एक मुके के लिए यह नहीं बोला जाता, कुरान के अंदर भी यह नहीं बोलते हैं, इसको हम भी इस्तिवाल नहीं करते हैं, बोलचाल की दुबान में, अब दो ग्रूपों के अंदर इसमें बड़ा इक्तिलाफ है, एक केता नहीं, यह एक बार के बोलने के लिए बोल दि से लेंके कुन सा दिएर और तक रदाम के कुन सा तरीक सा क्या हूं से लिए हुगा बिंगी जो कुरान अभी मताबी के ऊपयों तरीक लगाве यह मैं उसकी घृशष एकस में अच्छा रसूल सल्लम कर दो ले मैंने को एक शक्क्सिर्ड आ है और उसने एक बार में तीन तलाग दे दी अलाग रसुल लुन नसी पूछा कि एक बार में दे दी तो ने का कि हाँ दे दी कहा एक हुई पहले तीन बार दे दी यह अले था कि एक हुई इसी तरह एक और रिवाहत में ब्लता है कि उबowane अबास जो है वो फरमाते हैं कि अल्ला के रसुल ले सलम के दोर में और अबू बक्र के दोर में यानि पेले खलिफा के दोर में और इसी तरह हजरत उमर के सुरू के दो साल के अंदर तीन तलाक को जो है उसके अंदर एक ही माना जाता था तीन तलाक कोई देता था तो उसको एक ही माना जाता था तीन नहीं मानी जाती थी लेकिन हजरत उमर ने लोगों ने बार बार ऐसा करना शुरू कर दिया तो हजरत उमर ने इसके लिए एक ताजीराती कानून बनाया और उसके तहट यह रखा वो क्यों ताजीराती कानून क्य तो उन्होंने वो कानून बनाय बुराई को रोकने के लिए और ये सजा के तौर लाए उस कानून को और ईक और रिवाद ने मिलता है कि एक आदमी ने तीन तलाग दे दी तो अल्ला की रिशुलWarem ने फरमाया कि मेरे मुञुद होना के साथ मैं अल्लáh की किताब से खिलवार किया जा रहा है और एक सावी महाँ पर खढ़े थे तौने क्वण्य में कि इनके गरदन उड़ा दू क्योंकि किताब से खिलवार की बात है इसे तना गुम्सा जाए के नहीं हो जाए हो जाए हो जाए तो हो जाता है और थिलवाड करने तो करने तो बड़ी अजीब बात है ये भी सूचनी की बात है जब अल्ला की रसुल उससे नाराज हो रहे हो उस अमल से और आज गोई अमल किया जा रहा है तो बोले हां करने तो कोई बात ही नहीं हो जाता झाल झाल